नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, court marriage process को लेकर के मैं इस वीडियो में आठ टॉपिक के बारे में डिस्कस करूंगा। 2024 में court marriage के प्रोसेस में क्या बदलाव आएगा, कैसे करेंगे court marriage तो 100% वैलिड होगा। आइए सबसे पहले आठ टॉपिक को देखते हैं। तो दोस्तों, पहला टॉपिक है किस एक्ट से शादी करेंगे तो घर पर नहीं जाएगा नोटिस। दूसरा टॉपिक है अगर सेम डे में शादी करनी है तो कौन सा प्रोसेस फॉलो करना होगा। तीसरा है court marriage किस किस एक्ट से हो सकता है। चौथा है क्या केवल आर्य समाज से शादी को court marriage कहते हैं। पांचवा है किस एक्ट से court marriage करने पर लगेगा कम खर्चा। छठा है क्या court marriage लोकल में ही करना चाहिए। सातवां है क्या court marriage होने के बाद अपने जिले में भी रजिस्टर कराना जरूरी होता है। और आठवां है क्या court marriage तीन महीने बाद वैलिड होता है। तो दोस्तों, पहला प्रश्न है कि किस एक्ट से शादी करेंगे तो घर पर नहीं जाएगा नोटिस। देखिए, ये प्रश्न कपल क्यों अक्सर पूछते हैं, क्योंकि आजकल गूगल का जमाना है, सब लोग गूगल पे सर्च करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे होता है court marriage. YouTube video पर भी सुनते हैं, बहुत सारे लोग वीडियोस बनाते हैं, लेकिन डेप्थ में जाकर के बहुत कम जवाब मिल पाता है। मैं आपको बताऊं, 2017 में यूपी गवर्नमेंट ने एक एक्ट पारित किया था जिसमें कहा था कि जितने भी मैरिजेज होंगे वो सभी रजिस्टर कराए जाएंगे। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने कई आदेशों में कहा है कि जो भी marriage हो रहे हैं, अगर आपको कुछ भी स्पाउस बेनिफिट चाहिए तो आपके marriage रजिस्टर्ड होने चाहिए। तो तात्पर्य यह है कि आप सरकारी विभाग से आप अपने marriage को रजिस्टर करा लें, एसडीएम कोर्ट हो या फिर म्यूनिसिपैलिटी हो या फिर नगर निगम हो या जो भी संस्था marriage को रजिस्टर्ड कराती है, उन सभी संस्थाओं को माना जाता है कि वो सरकारी विभाग है। कहीं कोर्ट होता है, कहीं पे म्यूनिसिपैलिटी होता है। तो अब ये सवाल है कि किस एक्ट में शादी करेंगे तो घर पर नोटिस नहीं जाएगा। तो आपको इसमें सिंपली इतना करना है कि आप अगर marriage कर लेंगे और marriage के बाद से marriage को रजिस्टर्ड करवाएंगे तो घर पर कोई नोटिस नहीं जाएगा। और रजिस्टर्ड करवाने के लिए जो एक्ट होता है, कंपलसरी marriage रजिस्ट्रेशन एक्ट हो सकता है, आपका हिंदू marriage एक्ट हो सकता है, मुस्लिम marriage एक्ट हो सकता है, इवन स्पेशल marriage एक्ट में भी marriage कुछ स्टेट्स में जैसे बिहार, इन सभी जगहों पे marriage रजिस्टर कराए जाते हैं। तो अगर आप marriage करके marriage को रजिस्टर्ड कराएंगे तो आपके घर पर नोटिस नहीं जाएगा। दूसरा प्रश्न है, अगर सेम डे में शादी करनी है तो कौन सा प्रोसेस फॉलो करना होगा। देखिए, सेम डे में अगर आपको शादी करनी है, यानी कि सेम डे में marriage, आज ही marriage हो जाए और आज ही marriage रजिस्टर्ड हो जाए, तो इसमें जो प्रोसेस फॉलो करना है वो marriage रजिस्ट्रेशन वाला ही प्रोसेस फॉलो करना है, जिसमें आपके रिचुअल के हिसाब से आपकी आज ही शादी हो जाए, यानी सेम डे में शादी हो जाए और सेम डे में ही मैरिज रजिस्टर्ड हो जाए। तो रजिस्ट्रेशन के लिए पिछले सवाल के जवाब में मैंने बताया था कि कंपलसरी मैरिज रजिस्ट्रेशन एक्ट हो, हिंदू मैरिज एक्ट हो, स्पेशल मैरिज एक्ट हो या मैरिज रजिस्ट्रेशन एक्ट हो, इन सारे एक्ट के मुताबिक मैरिज रजिस्टर्ड हो जाता है। बस फर्क इतना होता है कि कुछ स्थानों पे ये सेम डे में होता है और कुछ स्थानों पे बहुत समय लग जाता है, 15 से 20 दिन या इवन एक महीना लग जाता है। तो आपको उस जगह का चुनाव करना होगा जहां पे सेम डे में मैरिज हो जाए और मैरिज का रजिस्ट्रेशन भी हो जाए। तीसरा सवाल बहुत इंटरेस्टिंग है, कोर्ट मैरिज किस किस एक्ट से हो सकती है? तो सबसे पहले दोस्तों हमें यह समझना पड़ेगा कोर्ट मैरिज क्या होता है। देखिए, कोर्ट मैरिज को दो तरीके से इंटरप्रिटेशन किया जाता है। पहला ये कि आपने मैरिज खुद से नहीं किया, आप कोर्ट में गए और आपने कोर्ट में ही शादी की, यानी विदाउट एनी रिचुअल परफॉर्म किए। आपको जब कोर्ट सर्टिफिकेट देती है मैरिज का, उसको कोर्ट मैरिज बोला जाता है। लेकिन आजकल आम बोलचाल की भाषा में अगर आपने शादी कर लिया और उसको मैरिज को रजिस्टर्ड कराया, खासतौर से ऐसे कपल जिसमें पेरेंट्स नहीं शामिल होते हैं, अगर उन्होंने आर्य समाज में या अपने रिचुअल के हिसाब से शादी कर लेते हैं और उस मैरिज को कोर्ट में रजिस्टर्ड कराते हैं तो उसको भी कोर्ट मैरिज कहा जाता है। और इसको किस एक्ट के मुताबिक किया जाएगा, तो सेम एक्ट यूज होगा, स्पेशल मैरिज एक्ट हो सकता है, आपका हिंदू मैरिज एक्ट हो सकता है, कंपलसरी मैरिज रजिस्ट्रेशन एक्ट हो सकता है इत्यादि, जो मैंने वीडियो में पहले भी बताया है। चौथा प्रश्न है, क्या केवल आर्य समाज से शादी को कोर्ट मैरिज कहते हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। केवल आर्य समाज से शादी को या मंदिर से शादी को कई बार प्राइवेट शादी भी बोलते हैं। कई बार कई Advocate अपनी बोलचाल की भाषा में उसको प्राइवेट शादी कह देते हैं और कोर्ट मैरिज को सरकारी या गवर्नमेंट से की गई शादी बोल देते हैं। तो इसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा, इस सवाल का मतलब यही है। तो यदि आप आर्य समाज से शादी करते हैं तो वो एक प्राइवेट संस्था है और प्राइवेट संस्था से अगर आप शादी करते हैं तो उसको कोर्ट मैरिज कतई नहीं बोला जा सकता है। कोर्ट मैरिज तभी बोला जा सकता है जब आपने गवर्नमेंट से आप अपने मैरिज को रजिस्टर करवा लें या सीधे-सीधे कोर्ट में जाकर के आप मैरिज कर लें। तो दोनों ही केस में प्राइवेट संस्था यानी आर्य समाज से की गई शादी कोर्ट मैरिज नहीं है। आपको कोर्ट में जाना होगा, वहां से मैरिज रजिस्टर्ड कराना होगा, तभी उसे कोर्ट मैरिज कह सकते हैं। पांचवा सवाल है, किस एक्ट से कोर्ट मैरिज करने पर लगेगा कम खर्चा? देखिए, इस सवाल में बहुत इंपॉर्टेंट है, सबके मन में ये होता है कि कम खर्चे में उनका काम हो जाए, लेकिन मैं आपको बताऊं कोर्ट मैरिज के मामले में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है वो होता है सेफ्टी।
आप किस एक्ट में शादी करेंगे तो आपको सबसे ज़्यादा सेफ्टी मिलेगा और आप आराम से सुरक्षित तरीके से शादी कर सकते हैं। स्पेशल मैरिज एक्ट में करते हैं तो उसमें लंबा समय लगता है, नोटिस जाने के चांसेस होते हैं। तो स्पेशल मैरिज एक्ट तो तभी करना चाहिए जब इंटर रिलीजन यानी दो धर्मों के बीच में शादी करना हो। अगर आप सेम रिलीजन में हैं, कास्ट कुछ भी हो, तो आपको मैरिज करके मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा लेना चाहिए। उसमें कंपैरेटिवली स्पेशल मैरिज एक्ट के खर्चा कम लगता है। छठा सवाल है, क्या कोर्ट मैरिज लोकल में ही करना चाहिए? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। कोर्ट मैरिज लोकल में करना चाहिए मतलब ये हुआ कि क्या मैं कोर्ट मैरिज अपने ही जिले में कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं। देखिए, कोर्ट मैरिज अगर आप अपने जिले में करते हैं तो उसकी बहुत संभावना है कि जो आपके रिचुअल को परफॉर्म करा रहे होंगे वो चूंकि उसी जिले के व्यक्ति होंगे तो उसके लीक होने की बहुत संभावना होती है। इवन अगर आप सेम स्टेट में भी करते हैं तो उसके लीक होने की बहुत संभावना होती है। और एक दूसरा सवाल ये होता है कि अगर उस पर किसी तरह से पुलिस इंक्वायरी या एफआईआर हो जाता है तो सेम स्टेट में मैरिज हुआ होता है और सेम स्टेट की पुलिस उसको इंक्वायरी करती है, तो मैरिज को खारिज करा देना या उसको नष्ट करा देना एक मोनोपोली हो जाता है वहाँ के पुलिस को। अगर किसी ने ब्राइब दे दिया, इन्फ्लुएंस कर दिया, तो पुलिस ऐसा कर सकती है। तो रिस्क से बचने के लिए कोशिश यही करना चाहिए कि अपने स्टेट के अलावा किसी और स्टेट से कोर्ट मैरिज करना चाहिए। क्या कोर्ट मैरिज होने के बाद अपने जिले में भी रजिस्टर कराना जरूरी होता है? यह भी बहुत दिलचस्प सवाल है। क्यों दिलचस्प सवाल है? क्योंकि जब कभी कपल को कोर्ट मैरिज करना होता है तो वो इंक्वायरी करने के लिए जाते हैं अपने ही जिले के किसी Advocate के पास में। तो वहां के Advocate उनको समझाते हैं कि अगर आप दिल्ली या गाजियाबाद, मुंबई या कहीं और जाके शादी करोगे तो आपकी शादी मान्य नहीं होगी और वापस वहां से कोर्ट मैरिज करने के बाद से आपको इस जिले में जब आप आओगे तो फिर आपको रजिस्टर करवाना ही पड़ेगा। इससे बचने के लिए ज़्यादा जरूरी है कि आप इसी जिले में मेरे पास ही आप शादी करा लें। ये बिल्कुल बेतुकी बेबुनियाद बात है, क्योंकि अगर आप इंडिया के किसी भी कोने में जाकर के कोर्ट मैरिज कर लें और किसी भी स्टेट में अगर आपका मैरिज रजिस्टर्ड हो जाता है तो पूरे इंडिया में वो वैलिड होता है। ना केवल इंडिया में वैलिड होता है बल्कि विदेश में भी आपका मैरिज सर्टिफिकेट पूरी तरह से काम करता है। आठवां प्रश्न है, क्या कोर्ट मैरिज तीन महीने बाद वैलिड होता है? इस प्रश्न को मैंने इसलिए लिया क्योंकि बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न है। मैं आपको बताऊं, जिस दिन आपका कोर्ट मैरिज होता है, जिस दिन आपको मैरिज का सर्टिफिकेट मिल जाता है, आपकी मैरिज उसी दिन से वैलिड होती है। तीन महीने तीन महीने की वैलिडिटी वाली बात केवल और केवल तब की जाती है जब कपल को कोई बोगस या इनवैलिड सर्टिफिकेट किसी ने दिया हो, तो अपने बचाव के लिए वो कहते हैं कि तीन महीने तक छिप करके रहना, उसके बाद ही आप अपने कोर्ट मैरिज को जाहिर करना, ताकि उन तीन महीनों में आपका उनके बीच में कोई कांटेक्ट ही ना रहे और आप उनका कुछ बिगाड़ ना पाए। तो इसलिए तीन महीने का अफवाह फैलाया जाता है, जबकि सच्चाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो उम्मीद है कि court marriage process को लेकर के आपके मन में बहुत सारी क्लियरिटी आई होगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल है तो कमेंट में पूछिए, आप बताइए हमारा तरीका कैसा लग रहा है। आप अगर कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं, केवल इंक्वायरी करना है तब भी कॉल कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगे, अन्य लीगल सब्जेक्ट्स पे भी वीडियो देखना हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.